एस सब्सक्राइबutan अब हम पहुंछ चुके आरेन की है कि कुछ इस तरह से देखता हुआ वैसे कल वाली वीडियो को सहाँ और अच्छे से सब्सक्राइन हो इस साइट से प्लेटफॉर्म है वो भी दिखाऊंगी फिलाल एक फटा-फट से कॉफी लेते हैं अब यहां पर लेंग्वेज में लिखा होता है यहीं की रेशन में लिखा होता लेकिन आप आराम से इसको पड़ सकते हो जैसे उपर जो सबसे पहले लिखा है वह है कैपच इस साइड पे आपको दिखना होगा लेफ्ट लगेज ओफिस यानि अगर आप अपने साथ में सामान यहां चोड़के जो कि मैं लास्टे करने वाली हूं आगे वाली वीडियो में और दिखांगी चार्जिस वगरे के साथ लेकिन फिलाल दिखा देती हूं यहां पे लगे जिसमें आप लगेज छोड़के भी अलमाटी सिटी घूम सकते हो अब हाव मच फर वन बैक वन बैक भाग अगेज के लिए जो प्राइस लगता हो भी मने पता कर लिया पांसर इंगे लगते अगर आपके बास छोटा बाएगा और पंद्रा सो लगते हैं अगर आप बड़ा सूटकेस लेकर आए तो फिलाल यह मार्केट कुरा बंद है लेकिन यहां से आप खाने पीने की बहुत सा साइड पर आपको वेटिंग लाँज है जो अब फिलाल मुझे लग रहा बंद है यहां पर नहीं पर आपको वेट भी कर सकते हो और यहां देखो यार बच्चों के लिए विलकुल मस्त मस्त गेम लगे हुए हैं स्टेशन पर ही और यहां पर देखो सारे शॉप्स बहुत स यह एकानुमी बहुति वहारा थारा फ्लाइक के लिए नहीं बुग पर देखते हैं उर्ब हरती नार कि लोग्राइब कि यहां तो तो देखते हैं हमारे भारत कि एकानौमी क्लास कि यहां कि अलभ होती है और प्राइसेजमें किस नकार के डिफिरेंक. इस इस एक्स्प्रेसो यह में मस्स में मिल रही है कप में छोटे से थांक यू यहां पर कप मुझे बहुत मस्स लगता है इनके बाल देखा है यहां पर कॉफी की दुकान पर बड़ी सुन्दा सुन्दा लड़किया होती है हमारी हाथ पे तो अंकल जी एक मतलब जो बूड़े से होते हैं पेट जिनका निकला होता है वो बेचिर होते हैं आपे बिल्कुल फिट सुन्दार लड़किया सारे काम करती है के सारे काम करता है है इंतालन एंदाची मतला होताइय है कारण लड़किया कॉपशा यहाँ इंतालन की दो मतलन की क्योंड़किया मतल़क तो चल्ड़किया वहें लुगका लंगिट पोर देखा के तो तो अम्रें है हुअन्भे है बौ। तेरी साहते थ्या जूपया तेरी साहते है। इस मारे फ़रीट जो ऑगे स्टेशन पर ही होटेल भी है अब होटेल के चार्जिस कितने वह बाद में पता करेंगे इस साइड पर होटेल है शायद फिलाल अंदर की तरफ चलते हैं जाये स्टेशन पर ही मुझे फल फ्रूट जैसे हमारे यहां बिकते हैं वैसा दिक रहा है तो भाई यहां पर स्टेशन वैसे ही लाइवली है जैसे हमारे भारत में होता है लोग आ रहें जा रहें फल फ्रूट बिकरा है फूल लगे हुए हैं दुकाने हैं खाने पीने की लेकिन जो हमारे भारत से सबसे अलग है वो है यहां की सफाई भाई एक कागज का भी यहां पर नहीं है और यह सामने ही खड़ी है हमारी ट्रेन पहले लगेज रखते हैं फिर मैं आपको दिखाती हूं ट्रेन का यह सफर और साथ साथ में आके प्लेटफॉर्म की सेर भी करते हैं तो यहां का प्लेटफॉर्म बहुत ही साफ सुत्रा है मतलब और जो बनी दो सो किलोमेटर पर आर लिखा हुआ तो है अंदर जाने के बाद देखेंगे कि यह चलती भी है उस स्पीड से या नहीं और यहां पर उससे भी अच्छी बात पता है क्या है यह जो दोनों खड़ें आपको दिख रहोंगे न हर कोच की बाहर एक खड़ा होता है और आपको ग शू जाएगी फेटरास जाएगी तॉलकावास जाएगी फिर मंकें जायेगी फिर स्याम के जाएगी फैर्याज जाएगी फर सर्या लंब बशक्ते होने वाला है अभी हम दर चलेंगे कोच भी मैं आपको दिखाऊंगी, station काफी प्यार है, English Russian. 200 km पर आर की speed से चलने वाली train का सफर कैसा होता है आज चिकेट है, यह कुछ इस तरह से दिखता है आपको मैं बिल्कुल दिखा देती हूँ साफ साफ मेरा नाम लिखा हुआ है और उसके अलावा यहाँ पे यह जो है कोच का नंबर है ब्रो जो करके लिखा है यह वाला सीट नंबर है पंदरा जो लिखा है अलमाटी से ताशकंद की मेरी ट्रे ट्रेन है और कुछ इस प्रकार से यह टिकेट मिल रहा है टिकेट की प्राइस आगे जानेंगे यह है एकनोमी क्लास जिससे मैं यह सफर करने वाली हूँ आप चलते हैं ट्रेन के अंदर आप यह देखो नीचे से जो डिस्टन से वह थोड़ा उपर है इस तरह से एक चादे वह आपको यह दिख रहा है यानि की पानी की सुविधा भी अंदर होती है यह देखिए यह पर यह लिखाए ड्रेंक और यह सब आप कर सकते हो कैसे यहां पर दिया हुआ है यह गरम पानी का इससे अगर आप कुछ रेडी-toई भी लाते हो तो यही का यहीं पर बना बई मतलब हर में एक cabin है cabin में ही आप रहते हो मतलब 4 लोगों का एक cabin होता है मैं आपको दिखाती हूँ इस साइट पर यह मेरा नमबर 15 कि आर कुछ इस तरह से cabin दिखता है उपर के साइट पर दो सीट्स है नीचे के साइट्स पर 2 सीट्स है और नीचे पूरा कारपेट से ये ट्रेन जो है वो कवर होती है और आपको मिलता है इस तरह से ब्लांकेट नीचे बिछाने की चदर तक्या और कुछ इस प्रकार से इसका इंटियर है बहुत ही खुपसूरत बहुत ही लाजवाब अगर चार लोग एक साथ सफर कर रहे हैं तो चारो ही लोग मतल पैर रख रहे हैं तो मुझे गरम गरम हैसास हो रहा है कि यहां पर सर्दी पढ़ती है बहुत ठंडा प्रदेश ही है इस वज़े से यहां पर हीटर चल रहा होता है इस सेशन से ही मैंने लिली थी यह कॉफी तो अभी कॉफी पीते हैं थोड़े देर और फिर ट्रेंग का न सोड़े झाल れない है मतलब रिगूलरी यह एन पि accelerating हूँम अभी यहां के लोग इन्स्टाग्रा ब मातरों 4 मेम इं तो अब हम जो भी नजारे करेंगे यहां से करेंगे स्टेशन पर ही गेट खुलता है लेकिन उतररे उन्हीं को देते हैं जिनका स्टॉप आए आपको और आगे एक्स्प्लेइन करूंगे मैं अच्छे से फिलाल नजारों का मज़ा खिड़की से लेंगे नौ बच के 39 मिनिट यारी 49 मिनिट हो गए है और ट्रेन जो है अपनी वो स्टेशन से चल दी है चुक चुक की आवाज नहीं है यहां पर बिल्कुल स्मूधली चल रही है और आप अगर प्लेटफॉर्म देखोगे तो बिल्कुल साफ सुतरा है नीले रन की चेह लगी बीच में हरी भी है और यह जो दिख रहे हैं ना बाल्टी भर के सेव पहली बात तो अलमाटी शब्द का मतलब ही है फादर ओफ एपल्स और यहां पर लगबक तीन सो रुपए में पूरी बाल्टी मिल जा रही है भाई बड़े सस्ते और शानदार और गेनिक एपल्स है यहां के तो जैसे हमारे यहां पर हम सब लोग गेट के पास खड़े हो जाते हैं और नजारे देखते हैं यहां पर क्योंकि गेट ओपन नहीं होता है तो सब लोग देखिए खिड़की के पास आ गए हैं और देख रहे हैं नजारे यह हैं अलमाटी शहर जिसे हम अलविदा कह रहे ह अगले दो से तीन दिनों के लिए और उसके बाद पहुंचेंगे नई शहर नई देश में तो ट्रेन अपनी शुरू हो चुकी है फटा फट से एक पर वाश्रूम देखते हैं कि यहां के वाश्रूम्स कैसे होते हैं वेस्टन है अंदर वास बैसिंग भी है और बिल्कुल एर एरपोर्ट वाला होता है वैसा यह वाश्रूम है बायो टॉयलेट्स नहीं लगे हुए है यहां पे हर जगह पे यह डस्ट बीन लगा होता है और इस साइट पे दूसरा कोच है कोच इस तरह से कनेक्टेड है नीचे कुछ नहीं दिखाई देता है विल्कुल क्लीन तरीके स विल्कुल इस तरह से कनेक्टेड है तो ट्रेन में आपको सामने ही दिखाई देता है कि टाइम क्या हुआ है डेट क्या है कौन-कन से स्टॉप से और अभी यहां पे वह भी दिखा रहा था कि किस स्पीड से चल रही है और यहां बहार टैंपरेचर कितना है तो अलमाटी श जल रहा है थोड़ा शीशा गंदा है इस वज़े से आपको थोड़ा क्लियन दिख रहा होगा लेकिन बहार से यह शेहर बहुत खुबसूरत दिख रहा है यह देखो भाई हर्याली है साथ-साथ में रोड चल रही है और उसी के पास में ट्रेन चल रही है दूप है आज बहुत है तर्दी और सर्दियों में माइनस थर्टी टैंपरेचर चला जाता है भाई खतरनाक चल गए है अब ही मेरे हाथ में जो करनसी है यह है उसबेकिस्तान की करनसी और ट्रेन में ही यह भाई जी है यहां पर एक जो यह एक्सचेंज कर रहे है इन्होंने मुझे दिया है जो रेट दिया है मतलब अगर गूगल पे चेक करते हैं तो आपको यह ब्लैंकेट जो मिलती है इसी की मीचे पहले से ही एक सफेद रंगी चादर बिची होती है साइड में यह टॉवल रहता है और पिलो कवर रहता है जिसको आप लगा लो और बस अब आराम से सो जाओ यहां पर यह सीडी है मतलब जिसके उपर वाली सीड होती है उसको इसको अरेंज करके और फिर उपर चड़ना होता है आप जो यह सीडी लगी विए ने यह पर्मानेंट नहीं है है आप इसको हटा कि साध में रख देत Muhammad चड़न अगता है तो अपर इसको वापस फिट करते यह इस तरह से और उपर चड़ जाते हैं अब यह सीडी करते हैं न्युद्रीं शिकतो दो राउनी आए को अगा है वह थी कि और इस्टेशन अगया है और ऐसे अज़िए शो बाः इस स्थार इसे ट्रेंग श्रीक्ति आप क्योंकि ट्रेन में यहां पर स्मोकिंग वगर अलाऊ नहीं होती है तो वैसे स्टेशन पर बाहर उत्रे स्मोकिंग वगर कर रहा है छोटा सा ही स्टेशन है यह भी कि अच्छा प्रसाइट अफुट कि यहां पर स्टेशन पर इसे बेचने के लिए घूमते हैं ट्रोली लेकर को रिंग वगर अगर आपको खरीद नहीं तो आप इस तरह से खरीद सकते हो वाकी जैसे ही मतलब स्टेशन आया तो गेट खुला और ठीक ट्रेन चलने से कुछ देर पहले बंद हो गया अब ट्रेन फिर से चलने वाली है चोटा सा यह स्टेशन है पहले स्टेशन आया है अभी तो ट्रेन अब चल चुकी है लगभग मतलब जो टाइम डिसाइड़ होता है उस पर गेट बंद हो जाता है लेकिन ट्रेन थोड़ा सा रुक के चलती है तभी हम इस स्टेशन को अलविदा कहने वाले हैं इस साइड पर दूशरी ट्रेन हो रही है इस साइड पर दूशरी ट्रेन है अब तो मुझे पोवाज लोरो की भूग लग रही है तो मैं अपना बैक जो पिटा रहा है वो खोलती हूं और बच खाती हूं अभी तब ट्रेन में नो बहुत रहा हमारी आपके से बेच ने जर्णी वाले आते होते हैं और यह सब इस साइड जर्मी आ रहा है कि जो सारी ट्रेन है वो पुछ बंद है तो अपने साइड जुलाई हूं थेपला वेपला कुछ वो खोलते हैं थोड़ा बहत कुछ खाते हैं और नहारो कम पर साल लेंड्सकेप बिलकुल चेंज हो गया ह जर्मी मुझे फील ही कि ज्यादा हो दी है जैसे जैसे अब उस बेकिस्तान की तरह बढ़ते हो न तो गर्मी बढ़ती जाती है अलमाटी के कंपैरिजन में काफी गरम रहता है अब जो अगर बात करें लेंड्सकेप्स की तो पहाड बहुत दूर है और आगे सारा ना पीली कि रोडी दूदेते हैं मतलब रात को पानी से वह सफलाई होता पूरी सड़के दो दी जाती इसलिए मिट्टी बिल्कुल भी नूड़ती है और विल्कुल साफ सुचरे रहती है जगह तो मैं लाइन हो अपने साथ में ये पिकाजी का मिनी समोसा और ये स्वास भी में वहा जिए से क्रॉस हो रहा है वैसे ये कुछ इस तरह की जिखरी है बिल्कुल परानी पराने टाइप के अर्किटेक्टर जिसके उपर वो नहीं लगए होते हैं क्या बलते हैं अलुमीनियम के शीट्स वो रखे हैं दूड दूड तक बस बंजर टाइप का बंजर नहीं बोलों पूरा बर्फ वाला महौल रहता है अप्रेल में आते हो तो पूरा हरा महौल रहता है फिलाल क्योंकि ये सेट्टेम्बर का महीन है तो यहाँ पे थोड़ा पथजड़ वाला टाइम है तो ट्रेन अभी मस्त तेज स्पीड से भाग दी है मतलब काफी तेज चल रही है अब बात करें इधर नजारों की तो बिलकुल पत्थजड़ वाले नजारे हैं दूर दूर तक नंगे पहाड दिखाई दे रहे हैं काफी सही सीन लग रहा है दूर जो तो अभी जो रास्ते है न यह बिलकुल पत्रे के पास न препrias चल ह्रहे है непिलकुल सूरे साथ था खर बहु और बिलकुल अलगी दुनिया में आले मैं टालमाटी में जहां बिल्कुल अलगी लग रहा था जैसर से आगे की तरह पढ़ रहा है वैसले से थोड़ा गर्मी वाला और अलग मौसम सा दिखाई देने लग रहा है तो 45 किलमेटर पर आर की स्पीड से रही ट्रेन चल रही है तेरा तेरा एक बच गया है टाइम बुल-बुल क्लियर लिए है यहीं पर ट्रेन में लिखा हुआ है सुबब साडर नौ बच चले था विए तक सब तीन स्टेशन पर ट्रेन रुकिये और बाहर के नजारे मुछ ऐसे है तब ही एक श्टेशन आया है जो कि पीछे आपको दिख रहा है कापी सारे शॉप्स नहीं तो बचले विए है तो इस स्टेशन पर ट्रेन काफी तक रुकी है और यहां पर चिप्स और जो कोल्ड रिंग जैसे ऑप्शन दे सकते हो फूट बहुत सारे है यह देखो स्टेशन ऐसा है प्लेटफोर्म बिल्कुल मिट्टी का बनावा और जैसे बाहर निकलो तो शहर आजाता है ट्रेन अब स्टेशन से चल पड़ी है बाई बाई करते हैं तुम्हारी जो बाहर लिखाता है ना कि 200 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार से ट्रेन चलती है ऐसा कुछ भी नहीं है असी से सोगे बीच से उपर ये ट्रेन अभी तक तो नहीं चली है काफी स्लो मोशन में चल रहे है शहर से चल निकल रही है और कुछी टाइम बाद में कजाकिस्तान खताम होगा और हम उस्बेकिस्तान के बॉर्डर में एंटर करेंगे अब मैंने बना लिया है अपने लिये गर्मा गरम पुह तोह पे ट्रेन में गर्म पानी तो मिलता ही है घरम पानी लिया अभी अपनि बड़िया मजदार सेव के साथ में चली हैए नहों की माल्गाडिya होती है एक मतलब से हमारे से लग हो ट्रेंग की क्रॉसिंग ऐस Г dziया है तो क् आधाय कि अभडे है क्यों सब्सक्राइद करें चोक्राओे ऑं हीम्हों कि ऊगते है तो पर रखिर नजारे हैं अब यहां से मुझे पेट्रोल के कुई टाइप के और पेट्रोल की काफी सारी चीजे दिख रही है काफी बड़ा सा स्टेशन है जो आने वाला है वैसे मैं बता दू आपको कि इस स्टेशन के आसपास से क्रजाकिस्तान यानि की एक और कंट्री का बॉर्डर पड़ता है यहां से बिलकुल पास से ही पट्री बुजर रही है और दूर दूर ओली के रिफाइनरी दिख रही है बड़े बड़े से टावर लगे हुएं काफी बड़ा सा शहर है जो आने वाला है और इसी शहर के पास से पड़ता है क्रजाकिस्तान का बॉर्डर यानि कजाकिस्तान फिर क्रजाकिस्तान और फिर उस्बेकिस्तान वैसे तीन कंट्री को नहीं कवर करती है यह सिर्फ बॉर्डर का विलेज है अचानक से बेड़े दिखने लगी है तो जो टेंपरेचर है वो य अभी जो है दूर मुझे दिखाई दे रहे हैं पहाड भी बहुत अलग है मतलब पीछे की तरफ जहां पे यह पहाड दिख रहे हैं नॉर्मल लागे की तरफ सेंड्यूस जो आपको लटाक और राजस्तान के जो रेतीले टीले होते हैं वैसे लग रहे हैं वाक्या करी जाए वनस्पती की तो वनस्पत्य बिलकुर अलग है यह जो पेडर दिख रहे हैं यह बिलकुल भी देजर्ट वाले नहीं में बहुत अलगी तरह का नहीं है क्षार App हरे पहाड है दूसरी तरफ बिल्कुल सेंड ड्यून से तो काफी अलग चीजें बाकि अब स्टेशन आने ही वाला है जो एक और बॉर्डर विलेज सरी विलेज तो क्या वोलोंगी बॉर्डर सिटी है बॉर्डर का गाम है तो पहुंच रहें उसकी तरफ समय हो गया है तीन बचकर सत्तावन मिनिट का और लोग की चहल पहल विल्कुल बनी होई है यहाँ पर 29 डिग्री 83 किलोमेटर पर आरगी स्पीड से फिलाल ट्रेन चल रही है तो यह जो ट्रेन है यहाँ पर आप देखो सारे स्टेशन लिखे वे अलमाटी से ताशकंद के बीच में लगबग नो स्टेशन को यह कवर करती है अठारा घंटे का यह पूरा सफर है नौ बच के चोतिस मिनिट पर शुरू होता है और दो बच के तरेपन मिनिट वहाँ का जो समय है वहाँ पर यह कंप्लीट करती है अपनी जर्णी को और यहाँ पर सब कुछ लिखावाएगी पांच बच यहां पर दस मिनिट और इस प्रकार से कुछ फॉल्स भी यहां पर लिखे में सब कुछ यहां पर रश्यन में लिखा लेकिन थोड़ा लेटर्स ने आसपास में तो थोड़ा-थोड़ा समझ आता है आउन से तो अब मैं आ चुकी हूं इस स्टेशन पर जो कि क्रजागिस्थान के बॉर्डर पर यानिकी जो मैं पर अगर आप देखो के तो सब से पहले काज आइस तान उसकी वीपूल बगल में उसने और उसकी भी पास में क्रजाकिस्थान भी परता और यह वही स्टेशनल कि रेजाब के देख कहसे जहां करें чक ने के सहां का लिए ठरैंग जानадно की किस्द्ध करには इक दकाइब कुने कि मुझने ठरवाद व्हराणने की चीज़ें में कूष यहां पर ज़घ On में ऊठीर आप चब्मूनिक बाइंदर आण्टा यह लंग्ए यहां पे हाल्ट है लेकिन जब ओपन होता है गेट और बंद होता है उससे मतलब आपी सुछी है जब चार पांच मिनिट का मारजन है और दो से तीम मिनिट का मिलता है तो बहुत का मिलता है तो अगर कुछ खरीदने के लिए उतर तो जल्दी जाएं फटाफट से खरीदे और जो खरीदने की चीजें है वह काफी सारी है मतलब नॉन वेजिटेरियन है हलांकि बहुत गंदा गंदा सर दिख रहाता मतलब सूखा थंडा जो होता न वह सब कुछ रहता है बाकि अगर कोल ड्रेंग्स फूट और इन सब की बात करें तो वह काफी सारी उप्शन से जो लि ट्रेंड दो सू किलोमेटर पर आर के स्पीड से नहीं चली है तो यह भी जूट लेकावा है सौ 120-130 की बीच में मैक्सिमम गई है वरना एवरेज स्पीड देखी जाए तो असी के करीबन चल रहे है ट्रेंड अपनी चल चुकी है चुक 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 ट्रे सब्सक्राइब था है तो इस चुक टरेंड में जो ने से अर शॉट siitä आब था बदू ने लैंगे मिन निया नहीं यह घ्टालार आहना क्या यह तर्हेंक्तर्ब無 काुटिशन्स्तर मैं जिसमें हूँ वह नटूर एशमाेशनल्स ही कॉत्ते देखोगे तो काफी उच्छा ह है लगेज रखने का जो स्पेस है वो भी काफी सही है विंडोस भी काफी बड़ी-बड़ी है तो अगर थोड़ी ही दूरी की मतलब है जर्नी या फिर आप बैटने में कमफर्टेबल और थोड़ा बजट कम है आपका मलब कम बजट में करना चाहते हो तो इससे भी अपना सफ अपर किच्छन त्रेन में मैं ऐसे डोल रहें तर यहां का जो सेकिन सीट है उसमें मेरी टिकेट है और जो पैटने वाला है वो भी मुझे बहुत अच्छा लगा बैटने वाले सीट भी काफी कमफर्टेबल दिख रहे हैं और लेग स्पेस भी अच्छा और विंडोस भी ब विखिस्तान की टेंगे से उस बेगिस्तान की गरंसी में चेंज करवाना है तो ठेन में हलागी रेट कम मिल रहे हैं लिकि फिर भी थोड़ा सा अगर अपने पास रखना है तो ट्रेन में करवा कर लो कि यह चैन काफी लेट नइट आपको पहुचाती है और उस टेम पे टे मौसम बदल चुका है, संसट हो चुका है और जो जो जोग्रोफिकली और वेजिटेशन है वो भी बिल्कुल अलग दिख रहा है, पहाड दिख रहा है, और थोड़ी सी हर्याली हो गई है, जहां अभी एकदम से सूखा आ गया था, अभी फिर से जो लेंस्केप्स है, जो मैं अपने साथ में सारा खाने पीने का इंतजाम करके आई हूं क्योंकि तो खाने पीने की चीज तो आती यह से हमारे हम हैं, हर थोड़ देर में कोई मूफली बेच रहा है कोई चना चोरगरा है, कभी कुछ आरा है कभी कुछ आरा कासे हैं एक भी अंदर आना तो अलाव ही नहीं है, उसका एक और रीजन है हमारे हैं, बहुत सारे शहर होते हैं, क्योंकि आफादी बहुत जादा है यहाँ पे आफादी तनी कम है इसज़े से पूरें कैसले यह समझ भीक्तरी लगा थी यह इसमाज़ों देश ही खाली साई पड़ा है अब कितनी दूर सह हम आर है लेकिन आजे से जादा रास्ता है फाली साही लग रहा है अभी जितना भी पहाड पलेबाध दूर थे और मिट्वाड़े पहाड थे वहीं आप पहाड बिल्कुल पास आ गया है जो जो तो तो पता नहीं हम लोग तो मारवड़ी में दूंगर बोलते हैं मालब जो चढनने लायक होता है छोटा सा पहाड होता है पहाड बहुत उचा नहीं होता है। विप लिग में चाढ सकते हैं। इस तरह को डिख रहा है। वीज वीज में कहना सारी है। संसेट का व्यू बहुत प्यारा लग रहा है। मतलब अब आप सुन्दर का देखने को मिली है। और श्याम हो चुकी है, तो अंधेरा भी हाँ पर हो जायगा अभी तक एक भी ऐसा नहीं रिखा है कि ट्रेंसे बिल्कुल गाउं दिख रहे हूं, घर दिख रहे हूं बिल्कुल खाली खाली रूट पर चल रहे है गाउंगे कही पहाडों के पीछे तो और जो भी ट्रेंस भी आते जाते दिखी है, मुस्ली गुड्स दिखी है पैसंजर ट्रेंस एक भी क्रॉसिंग नी हुई है तो काफी चीजे हैं जो बिल्कुल यूनीक है ओवरॉल एक्सपीरियेंस अभी तक अच्छा चल रहा है खाते पीते हैं, मैं अपने साथ पैक्ड सारा फूड लेके आई हूँ तो वो खाएंगे और वरात को पहुचके देखते हैं उस वेकिस्तान में कैसा है तो अभी स्टेशन आया है और यहां पे देखो हर स्टेशन के बार ऐसे फल की दुकान लगी रहती है पूरी बाल्टी भर के यहां पे एपल वैपल मिल रही है तो शाम के लगबख साथ बच चुके हैं और ट्रेन अभी स्टेशन पर रुके हाला कि हैं पे दस मिनिट का स्टॉप ओवर होता है तो जाए अदर जाए जाए आप अधर आप रही है यहां के जो वाश्रूम से उन में अवाइड ट्यूलेट थे नहीं तो शक रूश्रूम अब जो है नेक्स्टॉप आने वाला एक घंटे के बाद में लगबग 8 बजे और उसकी बाद वाली जो फोब बहुत देर तक यह जब सिफ दो मिनिट के लिए ट्रेन गुकेगी और अमेरा हो चुका है बस यही अपडेट है और हाँ अगर शुरू में आपको बोला था देखेंगे टाइम पर चल रहे या नहीं चल रहे अभी तक अल्मोस्स टाइम पर यह बहुत जादा डिले नहीं है लेकिन अगर बात की जाएं कि इंडियन रेल्वेवे बेटर है यहां की डिले बेटर है त्राइल से इंडियन रेल्वे वे विंस क्योंकि इतनी ज्यादा लोग उसमें जर्नी करते हैं बावजोद भी वहां कि जो फैसलिटीज है सीट का कमफ़र्ट है और बाकी सारी भी सुक्सविदाएं है उ भी मैं बहुत जादा मिस कर रहे हैं यहां पर कुछ भी नहीं आ रहा है जो सीट होती है जो यहां पर लगी हुई रहती है नॉर्मली वह बिल्कुल उपर भी उठ जाती है मतलब आप इसको इस तरह से भी पूरा बना सकते हो और चाहो तो यहां से टैंपरेचर भी कंट्रो हो जाएगा उसके अलावा यह जो शीशे हैं यह भी काफी बड़े-बड़े हैं क्योंकि अगर कोई भी एमर्जेंसी होती है तो इसको फोड़ के बाहर जा सकते हो और सिगरेट पीना इन लोगों ने स्ट्रिकली प्रोहिबिटेड है हमारे इंडिया की जैसे नहीं अलाम ब प्राब्लम हो सकती है और चार्जर भी पूरे कंट्री में यहां पर जब भी आओ तो यह यूनिवर्सल अडप्टर है यह ज़रूर खरीद लो मढ़ना चाहे होटेल हो चाहे कहीं भी आप चार्ज नहीं कर पाओगे तो अब अगर देखा जाए कि इंडियन रेलवे अच्छी है यहां की अगर बात की जाए साफ सफाई की नो डाउट इंडियन रेलवे वर्स्ट है उससे बेकार गंदगी और क्योंकि उसके लिए रिस्पॉंसिबल शायद हम सेटीजन सी है कोई और तो आकि उससे साफ रख सब्सक्राइब कर सकते हैं तो पैसो के हिसाब से यहां की सीट्स को में डाउन मतलब बोलूंगी कि इंडियन रेलवे उसमें जीट जाती है बात की जाए स्पीड की ना अगर कि कितना फास बाग रही है लेकिन यह तेड़ सो भी टच नहीं कर रही है लेकिन हां टाइम पर ह क्योंकि यहां पर ट्रेने चलती ही नहीं उसका एक और रीजन है हमारे यहां पॉपुलेशन इतनी जादा है इतनी जादा ट्रेन्स चल रहोती है यहां पर मुझे पूरे रासने में एक भी पैसेंजर ट्रेन मी दिखिये तो उसे साब से भी देखा जाय तो इंडियन अधा भी यहां पर नहीं है तो काफी मामलों में मुझे लगता है इंडियन रेलवे जो है वो बहुत अच्छा काम कर रही है बस हमें सबसे इंपॉर्टेंट सफाई की जरुवत है अगर सफाई हो जाए तो हमारी ट्रेन वा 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 हो जाए रात का समय हो चुका है लगबख आठ बच चुका है और अब आया है यह स्टेशन जहां पर फाइनली ऐसे लग रहा है कि कुछ बड़े शहर में आये हैं कुछ बड़ी सिटी में आये क्योंकि हर जग है इतने छोटे छोटे से स्टेशन थे कि लगी नहीं राता कि कहा जा रहा है फाइनली एक ब अच्छा लग रहा है ठंडी ठंडी हवा अंदर बिल्कुल ऐसे गरम सा हो गया है क्योंकि ठंड रहती है इस वज़े से यहां पर पूरा टाइम हीटर चाल रहा होता है मतलब गरम हवा वाला हाला कि मैंने उसको एसी वाले पर कड़ दिया है स्टिल इतना गरम लग रहा है बह शामकंट शामकंट स्टेशन है काफी बड़ा और अब यहां से भी ट्रेन बहुत जादा देनी रुकी थोड़ी दिर रुक के चल दी है काफी बड़ा शहर लग रहा है आपर फाइनली अलमार्टी के बाद मुझे लग रहा है यही एक बड़ा शहर आया है स्पोर्ट वगरे मांगे चा रहे हैं और पता नी रशियन में क्या बात करने के कोशिच करें कुछ समझ नहीं आ रहा है और इधर सिर पहली ट्रेन मुझे दिखाई दी है अब जाके मिलब फूरे सफर में अब एक पैसंजर ट्रेन दिखिए मुझे जो ग्रीन और वाइट क अब हम पहुंच चुके बॉर्डर एरिया पर जाली दिख रही है यहां से क्योंकि अब नई आद देश जो होने वाला तो सारे डॉक्यूमेंट्स वगरे यहां पर चेक होंगे तब यह बड़ा समुक्त आया और चेक करके गया अब यह सब चीज़ शूट करना लाउन होता पुरी ट्रें के एक-घंटे का ओल जा गॉंटी में पूरी ट्रेंगे चेक होगे फिर चाहिए और पुरी ट्रेंगर भी anद विज़गर जुष्टान क一次 हचा कुष्टेंट से जाथ ही रच शेक्षाटी writer रची चूशक़ोगं सेares कहता है तर है सिर्च है यहां का एक हमेसलिम पुर्पी तोस्ồngत अरच इले कोगुप कि बाने मुख़ेत है प्रहमिने मेरी यहां प्रीष्टान का रती मिन के वह महत ऐती success यहां पर बड़ी सर्प्राइजिंग वाली बात है सारी चीज़े आप से उतरने से पहले ही पैडशीट यह वो सब फोल्ड वोल्ड करवा के आप से लेते हैं मतलब हमार इंडिया के छोड़ के चले जाओ पूरी चीज़े आप से वापस लेते हैं और फिर आप उतरते हो सारी चीज़े की क्लीनिंग वगड़ा चल रही है तो काफी सिस्टमेटिक मतलब सारी चीज़े हैं मैं सब इंतजार है रात के तीन बज़े का टाइम है लगभव तीन बजने ही वाला है और खौशने वाले हैं ताशकेंट वहां का रेल्वे स्टेशन भी दिखाते हैं वहां उतरने के बाद भी कोई प्रूसीजर है क्या वो सब देखते हैं तो ताशकेंट आ चुका है काफी पड़ी सिटी यह है फिलाल बज़ गए है रात के धाई तीन बज़े का समय है तो आई तीन बज़े तक ही यह पूरा स्टेशन पर जाके लगेगी सुबस साड़े चार बज़े यही ट्रेन वापस निकल जाती है अलमाटी की और तो यह ट्रेन का सफ़र काफी स्मूद रहा है अभी तक स्टेशन पहुंचते हैं और स्टेशन भी आपको दिखाते हूं कि कै है और वहां के रिक्वाइरमेंट्स भी वहां के प्रसीजर भी तो राच के दो बच के बयालिस मिनिट पर इस ट्रेन ने पहुंचा दिया है ताशकेंट रेल्वे स्टेशन पर अभी बाहर की तरफ चलते हैं और काफी स्मूद यह सफर रहा और देखते हैं यहां पर भी कुछ प्रसीजर बाती है क्या होना तो आज का यह सफर जो शुरू हुआ था अलमाटी शहर से कजाकिस्तान के अंत होता है ताशकेंट में ज जल्दी से सबस्क्राइब कर लीजिए आज के लिए इतना ही था तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए उनके बाई